Hello students, आज इस लेक्चर में हम बात करेंगे माइक्रोस्कोप के डिफरेंट पार्ट्स और functions के बारे में। ये बात करते हैं सबसे पहले माइक्रोस्कोप की। लैब में माइक्रोस्कोप एक इम्पॉर्टेंट इन्वेस्टिगेटिव टूल की तरह काम करता है। ऑब्जेक्ट्स या ऑर्गेनिज्म की जो बहुत ही छोटे होते हैं, जिनको हम अपनी नेक्ड आंखों से नहीं देख सकते हैं, की स्टडी करने में माइक्रोस्कोप हेल्पफुल होता है। चलिए आगे बात करते हैं माइक्रोस्कोप के पार्ट्स के बारे में। माइक्रोस्कोप को मेनली तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। First part is magnifying part, second illuminating part, third mechanical part. ये आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले बात करते हैं मैग्नीफाइंग पार्ट के बारे में। मैग्नीफाइंग पार्ट्स में जो इन्वॉल्व होते हैं वो होते हैं आई पीस और ऑब्जेक्टिव लेंसेज। मैग्नीफाइंग पार्ट जो होते हैं वो वर्क करते हैं ऑब्जेक्ट्स या स्पेसिमेंट्स की हमें क्लियर इमेजेस हमें प्रोवाइड कराते हैं। ये सबसे पहले बात करते हैं आई पीस की। आई पीस माइक्रोस्कोप का अपर मोस्ट पार्ट होता है जो एक लेंस कंटेन्स किए रहता है और जिसकी मैग्नीफाइंग पावर अबाउट 10 टाइम्स होती है, जिसके थ्रू हम इमेज को क्लियरली देख सकते हैं। पार्ट जो आता है वो आता है ऑब्जेक्टिव लेंसेज। ऑब्जेक्टिव लेंसेज यूज़ किए जाते हैं स्पेसिमेन या ऑब्जेक्ट्स के को मैग्नीफाइंग करने के लिए, उनको देखने के लिए। हम जो ऑब्जेक्टिव लेंसेज यूज़ करते हैं वो डिफरेंट पावर्स के यूज़ करते हैं। दो तरह के ऑब्जेक्टिव लेंसेज यूज़ होते हैं, लो पावर और high power. Power objective lens जो वर्क करता है वो स्पेसिमेन या ऑब्जेक्ट की जनरल आउटलाइन हमें प्रोवाइड कराता है और इसकी जो मैग्नीफाइंग पावर होती है वो होती है 10 टाइम। इसी तरह से हाई पावर लेंस स्पेसिमेन के लार्जर व्यू और क्लियर इमेजेस के लिए हम यूज़ करते हैं, जिसकी मैग्नीफाइंग जो पावर होती है वो 40 टाइम्स होती है। तो अब देखते हैं कि हम ये डिफरेंट टाइप्स के ऑब्जेक्टिव लेंसेज यूज़ क्यों कर रहे हैं। जैसा कि आप इमेजेस में देख पा रहे होंगे, इस इमेजेस में आप लो पावर लेंस यूज़ कर रहे हैं तो हमें एक आउटलाइन देखने को मिल रही है और इसी तरह से नेक्स्ट इमेजेस में अगर हम देखें तो हमें इस स्लाइड की और ज़्यादा क्लियर इमेज हमें मिली है हाई पावर लेंस यूज़ करने पर। तो इस तरह से आप लो पावर और हाई पावर लेंसेज की इमेजेस के बीच डिफरेंस देख सकते हैं। पार्ट जो आते हैं वो आते हैं इल्यूमिनेटिंग पार्ट। पार्ट्स माइक्रोस्कोप में लाइट सप्लाई करते हैं और लाइट को रेगुलेट करते हैं। इसमें इन्वॉल्व होते हैं मिरर और डायाफ्राम। बात करते हैं मिरर की, जो है वो सराउंडिंग से लाइट को कलेक्ट करके कोई एक्सटर्नल लाइट सोर्स, चाहे वो नेचुरल हो सकता है सनलाइट और आर्टिफिशियल हो सकता है, उनको लाइट को कलेक्ट करके रिफ्लेक्ट करता है अपवर्ड डायाफ्राम के थ्रू, जिससे हमें जो इमेज है वो हमें और क्लियर दिखाई दे। It is diaphragm. Diaphragm जो होता है वो कंट्रोल करता है लाइट के अमाउंट को कि कितनी लाइट स्टेज के थ्रू, स्टेज की ओपनिंग के थ्रू इमेजेस पे जाएगी, उसको कंट्रोल करता है। डायाफ्राम सफिशिएंट लाइट को ही इमेजेस पे पड़ने देता है। पार्ट है मैकेनिकल parts. Mechanical parts scope के सपोर्टिव पार्ट की तरह काम करते हैं। इसमें इन्वॉल्व होते हैं body tube, nose piece, coarse adjustment, fine adjustment, stage, body sorry and arm. तो चलिए बात कर लेते हैं बॉडी ट्यूब की। Body tube eye piece lens और रिवॉल्विंग नोज पीस और ऑब्जेक्टिव लेंस, इन तीनों को आपस में कनेक्ट करके रखता है। Next part is nose piece. इसको हम रिवॉल्विंग नोज पीस भी बोलते हैं और इसमें लो पावर और हाई पावर के लेंसेज लगे होते हैं और ये एक रोटेटेबल स्ट्रक्चर होती है। इमेज को देखने के लिए या ऑब्जेक्ट को देखने के लिए हमें जो भी लेंस की ज़रूरत होती है, जितनी भी पावर के लेंस की ज़रूरत होती है, तो हम उसको रोटेट करके, चाहे वो लो पावर का हो चाहे हाई पावर का हो, उसको रोटेट करके हम इमेजेस को देख सकते हैं। Part is coarse adjustment. Coarse adjustment की टर्निंग से ये बॉडी ट्यूब को मूव करता है, फोकस करता है लो पावर ऑब्जेक्टिव लेंस के यूज़ से को इमेज को देखने के लिए। एडजस्टमेंट बॉडी ट्यूब को अप एंड डाउन करने के लिए यूज़ किया जाता है। ये एक राउंडेड स्ट्रक्चर होती है। Part is fine adjustment knob. Knob coarse adjustment से साइज़ में थोड़ी छोटी होती है और इसका यूज़ करने से ये इमेजेस को और ज़्यादा शार्प हमें दिखाती है और ज़्यादा क्लियर हमें दिखाती है हाई और लो मैग्निफिकेशन पावर के अंडर। नेक्स्ट पार्ट जो आते हैं वो आता है स्टेज क्लिप्स, जो हम यूज़ करते हैं स्लाइड को प्रॉपर देखने के लिए, जो सपोर्ट करता है। जब हम कोई भी स्लाइड या ऑब्जेक्ट देखते हैं तो वो एक सपोर्ट्स की तरह यूज़ किया जाता है। और जो स्लाइड क्लिप्स होती हैं या स्टेज क्लिप्स होती हैं वो स्लाइड को एक प्रॉपर प्लेस पे रखने के लिए यूज़ की जाती हैं। हमें जो इमेज है वो प्रॉपर मिल सके, प्रॉपर हम उस इमेज को देख सकें। Part is arm. Arm जो होती है वो माइक्रोस्कोप को एक हैंडल की तरह, उसको पकड़ने की तरह यूज़ की जाती है और बॉडी ट्यूब को और माइक्रोस्कोप को सपोर्ट करने के लिए यूज़ होती है। पूरे माइक्रोस्कोप को अच्छे से सपोर्ट करती है और बेस को भी कनेक्ट करके रख। Part is बेस जो होता है वो microscope को पूरा सपोर्ट और स्टेबल बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। स्टूडेंट्स, तो ये थे microscope के डिफरेंट पार्ट्स और functions. लेक्चर में आपने समझा कि microscope में यूज़ किया जाने वाला एक इम्पॉर्टेंट टूल है। Okay students, thank you for more videos. Like, share and subscribe ZooTany Basics.